और यह जो उद्गातन आज इन 50 air condition CNG low floor busses और enforcement vehicles का होने जा रहा है, उसका जायजा लेने हे तू इन वाहनों के निकट आप बढ़े हैं। और जैसा कि हम देख सकते हैं कि यह enforcement vehicles जिनके अंदर bikes को भी शुमार किया गया है, तो उन enforcement vehicles का जायजा लेते हुए अर्विंद केज रिवाल जी और अब उन air condition low floor CNG busses की ओर बढ़ते हुए, उसका जायजा लेते हुए, जो अब से कुछ ही खशनों पश्चात flag off के बाद दिल्ली के सडकों पर होंगी। आप सभी को हम बताना चाहेंगे कि यह जो low floor air conditioned CNG busses हैं, इसमें सुरक्षा और सेवा दोनों का परियाय हम देख सकते हैं, दोनों का पूर्णता खयाल रखा गया है। इन busses के अंदर भारत state six emission standard complaints जो है वो लगाये गए हैं, intelligent transportation system है, जिसमें CCTV cameras है, panic button है, क्योंकि महिलाओं की सुरक्षा भी हमेशा दिल्ली में सर्वो परी रही है और दिल्ली सरकार ने इसका पूर्णता खयाल रखा है, तो महिलाओं की सुरक्षा है तो इसमें CCTV cameras और panic buttons लगा और Central Command & Control Center से इसकी live streaming होती है, और बहुत ही सुन्दर बात यह है कि इसमें two way communication है control room में और GPS units जो हैं इन सभी buses में लगाई गई है live tracking के लिए और अब इनके flag off का समय है तो माने यह मुख्य मंत्री मोहदे यहां मंच पर पधार चुकी है एक बार आप से भी कर्तुल धनी हो जाया उनके स्वागत के लिए, जोड़दार तालिया हो जाये please और अब समय है इस flag off का, जिस flag off के लिए हम सभी लोग यहां पर एकत्र हुए हैं हम सभी इस बात की द्रड़ता को पूर्णता समच सकते हैं कि दिल्ली में सारवजनिक परिवहन व्यवस्था को और सुगम और सुलब बनाने हे तू यह जो आज कृति किया जा रहा है इस पर उपर वाले का भी आशिरवाद है क्योंकि सुबह से अगर हम देख रहे थे तो काले काले घने घने बादल हमें दिखाई दे रहे थे लेकिन जैसे ही फ्लाग ओफ का समय आया है तो सूरज बाहर निकल कर आए है और अपनी भीनी भीनी किर्णों से हम सभी लोगों पर आशिरवाद बरसा रहे हैं तो चर्मुत कश्च पर हम लोग पहुँच चुके हैं अश से आशिरवाद है धरती मा को प्रणाम करते हुए यह फ्लाग ओफ होने जा रहा है आप से भी कि करतल धनी के साथ फ्लाग ओफ होगा इन पच्छास एर कंडिशन सी एनजी लोफ लोड बसेस के लिए प्रतिकात् कि यह बहुत बहुत बधाई दिल्ली के हर नागरिक को जोड़ दार तालियां बननी चाहिए आपकी क्योंकि मानेनिय मुख्यमंत्री महदय श्री अर्विंद केज रिवाल जी के नेत्रत्म में इन एर कंडिशन सी एनजी लोफ लोड बसेस को ना केवल इंडक्ट किया गया है बलकि दिल्ली की सर्वजनिक परिवहन व्यवस्था को सुगम, सरल और सुलब बनाने हे तू अब ये बसेस दिल्ली की सडकों पर निकल रही है और मैं चाहूंगी कि आप सबी की करतल भनी जरूर बनी रहनी चाहिए लगातार इस प्लाग ओफ के लिए क्योंकि अब यहा साथ हमारे दिल्ली के जो नागरिक है उनकी सुरक्षा को भी सुनिश्चित करेंगे तो आप सभी के तालियों के गरगराहट तो बनती है ट्रांसपोर्ट एंफोर्समेंट और ये वेकल्स हम देख सकते हैं जैसा की ये बड़ी गाडियां भी हैं बड़े वाहन भी इंडक्ट किये गए हैं और साथ ही बाइक्स भी इंडक्ट की गई हैं और इनको देखकर मुझे ऐसा लग रहा है जैसे सडक पर मानों हमारे प्र जब भी हम सुरक्षा की बात करते हैं तो उसके साथ सेवा निहित हो जाती है और आज माननिय मुख्यमंत्री मोहदै श्री अर्विंद केजरिवाल जी के नित्रत्व में सुरक्षा और सेवा का परियाय आज का ये जो उद्गाटन हुआ है पच्छास एयर कंडिशन सी इंफोस्मेंट और रोड सेव्टी के लिए है तो मैं कह सकती हूँ कि सुरक्षा और सेवा का परियाय पूरी तरह से हम यहां ना केवल इस मच से देख सकते हैं बलकि देख सकते हैं कि किस प्रकार हमारी दिल्ली की जो धरती मा है इस धरती मा का भी आशिरवाद हमें मिल रह क्योंकि इन ही सडकों को व्यवस्थित रखने है तू इन ही सडकों को सुरक्षित रखने है तू यह ट्रांस्पोर्ट इन्फोस्मेंट वेकल्स अब निकल चुके हैं और दिल्ली की सडकों पर पूरी तरह से अभी हमें नजर आएंगे और किस प्रकार आम नागरिक का कभी अपने परिजनों से मिलने के लिए और उस पूरी यात्रा को सुगम बनाते हुए यह लोव फ्लोर ब्रासिज और यह ट्रांस्पोर्ट इन्फोस्मेंट वेकल्स देखे जा सकते हैं तो एक बार पुना हम कृतग्यता व्यक्त करते हैं माननिय मुख्य मंत्री मोहदय श करने चाहिए तालियों की वहचार हो जाए प्लीज और मित्रों यह बात हमेशा कही जाती है कि जब भी किसी व्यक्ति को आगे बढ़ना है तो उसके लिए सभी लोगों को साथ मिलाकर चलना बहुत जरूरी है और यह एक गुण हमारे माननिय मुख्य मंत्री मोहदय में पू कद बढ़ा नहीं करते एडियां उठाने से उचाईयां मिलती है सर जुकाने से और आपने सर जुकाया है दिली की जनता के प्रती इसी लिए दिली ने आपको उचाईयों तक भी उठाया है तो एक बार जोड़दार तालियों सुनका स्वागत कीजेगा मैं आपको संबोध जैसे कि मैं हमेशा कहता रहूं कि दिली को हम एक modern transport system देना चाहते हैं दिली देश की राजधानी है और हमारा दिली के लिए vision है कि दिली का transport system दुनिया के किसी भी developed country के किसी भी शहर से बहतर होना चाहिए उसी दिशा में पिछले कुछ सालों में बहुत बड़े स्तर के उपर public transport में बहुत सारी buses का induction किया गया उसी करम में आज 50 नई low floor AC CNG buses add की गई है कई साल बीच में ऐसे थे जब कि एक भी बस दिली की सडकों पे नहीं आई तो buses बढ़ने की बजाए buses कम होती गई जिसकी वजह से लोगों को public transport में दिक्कते होने लगी जिसकी वजह से बसे बूरी तरह से भीड से भरी रहती थी लेकिन फिर उसके बाद पिछले दो-तिन साल से आप लोगों देख रहे हो कि समय तो लगा लेकिन अब बहुत सारी buses इंडक्ट हुई है पिछले दो-तिन साल के अंदर CNG की buses भी हुई है electric buses भी हुई है cluster में भी हुई है DTC की buses भी हुई है आज ये जो 50 नई buses है ये बवाना में नया bus डिपो बनाया गया है वहाँ पे इनको रखा जाएगा उससे जो rural area है उस rural area के अंदर rural connectivity को काफी मदद मिलेगी अभी तक cluster buses के 360 busों के route है ये जो 50 नई buses आई है इनके 6 additional routes बनाये गए है जो predominantly rural areas को serve करते है इन 50 buses के बाद आज हमारे पास सडकों पे दिल्ली सरकार की 7320 busे है ये अपने आप में एक record है अभी तक दिल्ली में आज तक कभी भी इतनी संख्या में buses दिल्ली सरकार की नहीं थी सबसे जादा अभी तक की सबसे जादा बसे 7320 busे है आज दिल्ली की सडकों पे दोड़ रही है जिस में से 4010 busें DTC की है 3310 busें cluster में है और 2500 busें electric busें है इन busें में जैसा आप लोग जानते हैं CCTV कैमराज हैं पैनिक बटन है महिलाओं के लिए सुरक्षा के लिए GPS हैं और भी कई सारे modern equipment, modern systems के साथ ये busे less हैं 1500 और electric busें का tender award कर दिया गया है और उमीद है कि नवंबर 2023 तक और 1500 busें एड हो जाएंगे तो नवंबर 2023 तक total 1800 electric busें दिल्ली की सडकों के उपर होंगी और 2025 जो है वो एक important milestone है 2025 तक और additional 6380 buses एड की जाएंगी इस दोरान कई buses phase out होंगी, बहुत सारी buses एड हुई तो 2025 तक के अंत तक दिल्ली में total 10,380 busें हो जाएंगी net 10,380 busें हो जाएंगी जिस में से 8,180 busें electric होंगी तो 80% busें दिल्ली की 2025 तक electric buses होंगी तो एक तरह से बहुत ही modern public transport system तयार हो जाएगा आज enforcement के भी कई सारे vehicles को induct किया गया है पहली बार motorcycles induct की गई है ये mostly lane enforcement के लिए इस्तिमाल किये जाएंगे हम लोग देखते थे जो संकरी सडकें हैं उन संकरी सडकों में इनोवा को जाना मुश्किल होता था lane enforcement करने के लिए तो अब ये जो motorcycle है motorcycle जा पाएगी और ये हमने एपरेल से चालू किया था lane enforcement करने का और इसके बहुत सकारात्मक नतीजे आ रहे हैं पहले थोड़ा सा जनता के साथ जोर जबर्दस्ती करनी पड़ती थी lane enforcement कराने के लिए कि अब जनता को आदत पड़ गई है लोगों को आदत पड़ गई है अब lane enforcement बसे की lane enforcement अपने आप होने लग गई है मैं समझता हूँ आने वाले कुछ वर्षों के अंदर दिल्ली का public transport system किसी भी दुनिया के देश के मुकाबले सबसे बहतर होगा धन्यवाद सर वाकई में दिल्ली के जो नागरिक है वो अपनी कृतग्यता आपको करबद रूप में व्यक्त करेंगे और इस कृतग्यता के साथ ही हम चाहेंगे कि आप जो दिल्ली की हमारी चंता है उनसे आप मीडिया के माकफित भी जो है उनसे वाकफित करें थाने का यह इंसे हो जाने की हो भी हो जाने की